Yuva Tarang तरंग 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 Yuva Tarang.
यीशु तेरा नाम है कितना सुंदर, यीशु तेरा नाम है कितना पावन, यीशु तेरा नाम है कितना सुंदर, यीशु तेरा नाम है कितना पावन। तुझ में मिले हैं हमको क्षमा, तुझ में मिला है नया जीवन, ओ तुझ में मिली है हमको क्षमा, तुझ में मिला है नया जीवन। यीशु तेरा नाम है कितना सुंदर, यीशु तेरा नाम है कितना पावन। तुझ में मिली है हमको कृपा, तुझ में हुए हैं हम पावन, ओ तुझ में मिली है हमको कृपा, तुझ में हुए हैं हम पावन। यीशु तेरा नाम है कितना पावन, यीशु तेरा नाम है कितना सुंदर।
सभी युवा भाई बहनों को जय यीशु। और एक बार मैं आपको बधाई देता हूँ कि आप इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं। प्रभु आप सबको आशीष दे। देखिए, युवावस्था एक ऐसी अवस्था है जब हम बहुत ज़्यादा ही व्यस्त रहते हैं, पढ़ाई में, करियर में, नौकरी ढूँढने में, अन्य कार्यों में कुछ ज़्यादा ही व्यस्त रहते हैं। और इस अवस्था में आपको व्यस्त रखना भी चाहिए, क्योंकि यह तैयारी का समय है और तैयारी के समय हमें परिश्रम करने की आवश्यकता होती है। इसके बावजूद मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि आप इस तरह के कार्यक्रम से जुड़े रहें। पवित्र वचन पढ़ना नहीं भूलना चाहिए। रोज वचन पढ़ने के लिए कुछ समय निकालना चाहिए। व्यक्तिगत प्रार्थना के लिए समय निकालना नहीं भूलना चाहिए। प्रतिदिन व्यक्तिगत प्रार्थना के लिए समय निकालिए जब आप ईश्वर से बात करेंगे।
अपने जीवन की समस्याओं के बारे में, प्रभु के दानों के बारे में, प्रभु की आशीषों के लिए धन्यवाद देने के लिए समय निकालना चाहिए। हमारा जीवन प्रभु के साथ एक गहरा रिश्तापूर्ण जीवन बने। जब आप प्रभु के साथ जुड़े रहेंगे, जैसा कि प्रभु ने कहा यूहन्ना अध्याय पंद्रह वाक्य पाँच में, हमारे जीवन में बहुत सारे फल देखने को मिलेंगे। मैं आप सभी से अनुरोध करूँगा कि आप एक ऐसा जीवन जिएँ जहाँ पर आप प्रभु के साथ जुड़े हुए हों। सारी व्यस्तताओं के बावजूद प्रभु के साथ जुड़ा हुआ जीवन सफल जीवन होता है। वचन सुनिए, हृदय खोलकर, मन खोलकर वचन सुनिए।
प्रिय युवा साथियों, आप सभी को जय यीशु। आइए हम प्रभु का वचन सुनेंगे संत मत्ती के सुसमाचार से, अध्याय सात, वचन संख्या इक्कीस। प्रभु यीशु कहते हैं, जो लोग मुझे प्रभु प्रभु कहकर पुकारते हैं, उनमें सबके सब स्वर्गराज्य में प्रवेश नहीं करेंगे। जो मेरे स्वर्गिक पिता की इच्छा पूरी करता है वही स्वर्गराज्य में प्रवेश करेगा। प्रिय युवा साथियों, मैं आज आप लोगों के साथ प्रभु यीशु के महत्वपूर्ण बातों पर मनन चिंतन करना चाहूँगा। चलिए हम मनन चिंतन करते हैं the value system of Christ. हम सवाल पूछते हैं आपसे, what do you mean by value? Value का अर्थ क्या है? द वैल्यू का अर्थ है बहुत ही महत्वपूर्ण, कीमती चीजें या विशेष चीजें हैं, उसको हम कह सकते हैं वैल्यू। किसी साधारण बोलचाल की भाषा में कहते हैं आपने उसके लिए बहुत वैल्यू दिया, मुझे वैल्यू नहीं दिया। एक उदाहरण लीजिए, जब हम किसी व्यक्ति को मेहनत करते हुए देखते हैं और वह मेहनत उसको फल देता है तो हम उसकी प्रशंसा करते हैं, उसकी मेहनत की प्रशंसा करते हैं, गुणगान करते हैं। लेकिन क्या मैं और आप एक युवा होने के नाते, क्या मैं दूसरों का सिर्फ प्रशंसा करता हूँ? क्या कि क्या मैं उस विशेष चीज जिसको मैंने देखा, उन्होंने मेहनत किया, उसको मैं अपने जीवन में अमल कर पाता हूँ या नहीं? यह सबसे बड़ी बात है।
और जब मैं अब दूसरों की प्रशंसा करता हूं, उसकी मेहनत की प्रशंसा करता हूं, यदि मैं, मैं स्वयं मैं उनको देख करके, उनसे नमूना पा करके मैं मेहनत करता हूं, तो उस महत्वपूर्ण जीवन को मैं जीता हूं। प्रभु के वचन में हम सुन रहे हैं, कथनी और करनी में अंतर है। प्रभु यीशु कहते हैं, प्रभु यीशु कहते हैं कि प्रभु प्रभु कहने से सबके सब स्वर्गराज्य में प्रवेश नहीं करेंगे। जो ईश्वर की इच्छा पूरी करता है वही स्वर्ग राज्य में प्रवेश करेंगे। प्रिय युवा साथियों, मैं आज आपके सामने तीन महत्वपूर्ण बिंदुओं के सामने रखना चाहूंगा। सर्वप्रथम है, संसार की दृष्टि में एक धनी व्यक्ति कौन होता है? संसार किसको धन्य मानती है? संसार किसको धन्य कहती है? संसार की दृष्टि में धन्य वे लोग हैं जो धनी है। कौन-कौन सा चीज से धनी है? धन से, धन दौलत से, जिनकी लोग तारीफ करते हैं, उनकी धन दौलत देखकर उनकी प्रशंसा करते हैं, उनको देख करके लोग उनके सामने झुकते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि वे किस प्रकार से धनी हुए हैं। क्या मेहनत करके धनी हुए हैं कि छल कपट करके धनी हुए हैं, उसको नहीं देखते हैं। सिर्फ दुनिया प्रशंसा उसकी करती है जिनके पास बहुत सारा धन दौलत है। और किससे नफरत करती है, किसको अस्वीकार करती है? एक उदाहरण दीजिए, जक्कियुस। जक्कियुस संसारिक दृष्टि से धनी था, वह छल कपट करके वह धन कमाया था, लेकिन जब प्रभु यीशु को उन्होंने पाया, प्रभु यीशु को प्राप्त किया, तब वह जो गलत तरीके से वह धन कमाया था उसे कहता है कि मैं अब पुनः वापस लौटा दूंगा। प्रिय युवा साथियों, संसार की दृष्टि में एक गरीब व्यक्ति को अस्वीकार किया जाता है। संसार की दृष्टि में जो गरीब है उसे स्वीकार नहीं किया जाता है। गरीब यानी बेकार का, जिसको लोग प्रयोग करते हैं, जिसको संसार धनी लोग बहिष्कृत करते हैं।
इसी बात को ही प्रभु यीशु ऐसी मनोभावनाओं को देखकर, ऐसी मानसिकता को देखकर प्रभु यीशु कहते हैं, ईश्वर की दृष्टि में धन्य वे लोग हैं जो अपने को दीनहीन समझते हैं। प्रभु यीशु क्यों कहते हैं कि धन्य वे लोग हैं जो अपने को दीनहीन समझते हैं? क्योंकि प्रभु यीशु ने दीनहीन में ही उसका जन्म हुआ, हम जानते हैं। प्रभु यीशु का जन्म गौशाले में, भेड़ बकरियों के बीच में, एकदम गरीबता की स्थिति में हुआ। वह स्वयं को गरीबों के बीच में पाया। यहां तक कि उसकी मृत्यु भी, उसकी मृत्यु भी गरीबता के रूप में हुई। उसकी मृत्यु जो शरीर में कपड़ा नहीं रहा, ये यही संकेत करता है कि प्रभु यीशु बहुत ही गरीबता में उसकी मृत्यु हुई। और प्रभु यीशु को इस संसार पे इसलिए भेजा गया था कि वह दरिद्रों को सुसमाचार सुनाए और बंदियों को मुक्त करे, अंधों को दृष्टिदान दे। और सबसे बड़ी बात तो प्रभु यीशु ऐसे लोगों के साथ ही जीवन जिए। उनके मित्र लोग गरीब लोग, गडेरिए लोग, मछुआरे लोग, दीनहीन लोग, इस प्रकार के लोग थे। इसलिए प्रभु यीशु कहते हैं मत्ती के सुसमाचार अध्याय 6 वचन संख्या 24 में, तुम धन और ईश्वर दोनों की सेवा नहीं कर सकते हो। आपको एक को अस्वीकार करना होगा, एक को स्वीकार करना होगा। प्रिय युवा साथियों, इस युवावस्था में संसार हम लोगों की इस युवा अवस्था को देख करके, हमारे शक्ति को देख करके प्रशंसा करती है, लेकिन क्या मैं प्रभु यीशु का अनुसरण करने वाला होने के नाते क्या मैं प्रभु के वचनों को जी पाता हूं? क्या मैं प्रभु के वचन को जो वैल्यू है, जो प्रभु की शिक्षा है, क्या मैं उसको जी पाता हूं या सिर्फ उसको मैं बोलता हूं? यदि मैं सिर्फ उसको बातों के द्वारा, मुख के द्वारा बोलता हूं, तो मैं यीशु का सच्चा अनुसरण नहीं कर पाता, सच्चा यीशु का सच्चा शिष्य नहीं हूं। क्योंकि प्रभु यीशु ने कहा है, जो मेरा अनुसरण करना चाहता है वह आत्मत्याग करे, तभी वह मेरा शिष्य हो सकता है। और दूसरी बात मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं, दूसरी बात यह है कि संसार की दृष्टि में शक्तिशाली लोग कौन होते हैं?
संसार की दृष्टि में शक्तिशाली वे लोग होते हैं जो धन से भरे पड़े हैं, इसलिए संसार उससे कहते हैं धन्य है वे जो शक्तिशाली है। और लोग, संसार उसी का आदर और सम्मान करती है जो शक्तिशाली है, क्योंकि और संसार उससे स्वीकार करती है कि जो शक्तिशाली है वह कभी गलत नहीं हो सकता, जो शक्तिशाली है वह हर समय सत्य में रहता है, जो शक्तिशाली है वह कभी छलकपट नहीं कर सकता है। इस प्रकार की मनोभावनाएँ संसार रखती है जो शक्तिशाली है। और जो शक्तिहीन है, जो कमजोर है, जो गरीब है, उनसे क्या करती है? उनसे नफरत करते हैं, उसे अस्वीकार करते हैं। प्रभु यीशु संसार की मानसिकता को समझते हैं, संसार की मानसिकता को जानते हुए कहते हैं धन्य है वे जो अपने को दीनहीन समझते हैं। प्रिय युवा साथियों, ईश्वर ने स्वर्ग और पृथ्वी को बनाया, ये पवित्र बाइबल हमें सिखाती है, पवित्र बाइबल हमें बताती है। ईश्वर ने अपने पुत्र को इस संसार पर भेजा और उसको पूरा अधिकार दिया था। पवित्र बाइबल भी हमें बताती है, फिलिप्पियों के पत्र में हम पढ़ेंगे, यीशु को पूरा अधिकार था, पूरा अधिकार था उसको ब-, ईश्वर के बराबरी करने का, लेकिन वे विनम्रता को धारण करते हैं और विनम्रता को धारण करने के बाद वे जीवन को पूरे मानव जाति की मुक्ति के लिए समर्पित कर देते हैं। जब प्रभु यीशु ने अपने को स्वयं को विनम्रता के रूप में धारण किया, स्वयं को विनम्रता के रूप में क्रूस पर अर्पित कर दिया, तो पिता परमेश्वर से बहुत बड़ा पुरस्कार देते हैं। क्या पुरस्कार देते हैं? पुरस्कार उन्हें यही देते हैं कि यीशु को सब नामों से सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। और पिता परमेश्वर कहते हैं कि यीशु के नाम के सामने अधोलोक, पृथ्वी और आकाश में रहने वाले सब लोग क्या करेंगे? उसके सामने सिर झुकाएँगे। वो न-, महान नाम दिया जाता है। प्रिय युवा साथियों, प्रभु यीशु इस संसार की जो सिस्टम थी, जो श्रृंखलाएँ थी, उसको प्रभु यीशु ने इस संसार पर आकर के मानवीय धारण कर अपनी शिक्षा के द्वारा उथल-पुथल कर दिया। उन्होंने क्या किया? जो शक्तिशाली थे और जो शक्तिशाली अपने को समझते थे, उनको विनम्रता के द्वारा किस प्रकार उन्होंने हराया।
वचन हमें बताता है कि प्रभु यीशु जो ईश्वर के पुत्र है, स्वर्ग और प-, पृथ्वी पूरा अधिकार था, लेकिन जब उसका जन्म हुआ तो लोग उसको मारने के लिए उसको ढूंढ रहा था, राजा उसे मृत्यु के हवाले करने के लिए ढूंढ रहा था। तो वह किस प्रकार उसके माता-पिता उसे बचाने के लिए उसे दूसरे देश में ले जाते हैं। यानी कि प्रभु यीशु को सिर्फ जन्म के बाद नहीं, पूरे जीवन में यह संसार उसको ठुकरा दिया। जो अपने को शक्तिशाली मानते थे वे ठुकरा दिए, यहां तक कि अपने लोग भी ठुकरा दिए। प्रभु यीशु की शिक्षा को नहीं समझ पाए। और हम जानते हैं यहां तक कि उसको जब अरेस्ट किया गया, प्रभु यीशु को जब अरेस्ट किया गया, कोई उसके केस लड़ने के लिए नहीं था, कोई उसका साथ देने के लिए नहीं था, उसके अपने लोग थे, उससे अस्वीकार कर दिया गया। इसलिए संत पौलुस लिखते हैं, संत पौलुस कुरिन्थियों के पत्र है अध्याय 1 वचन संख्या 17 से 26 तक में पाते हैं। वे बहुत ही सुंदर वचन कहते हैं, पौल-, पौलुस कहते हैं, कहते हैं कि ईश्वर ने इस संसार की ज्ञान को मूर्खतापूर्ण प्रभावित कर दिया है। ईश्वर ने इस संसार के ज्ञान को मूर्खतापूर्ण प्रमाणित किया है। आगे वचन में कहते हैं संत पौलुस, ईश्वर की मूर्खता मनुष्यों से अधिक विवेकपूर्ण और ईश्वर की दुर्बलता मनुष्यों से अधिक शक्तिशाली है। प्रिय युवा साथियों, इस बदलती हुए परिवेश में हम संसार की चीजों पर, संसार की चीजों पर हमारा जीवन कभी-कभी आधारित है। हम भूल जाते हैं प्रभु यीशु की शिक्षा को। प्रभु यीशु की शिक्षा वो शिक्षा है जो संसार की शिक्षा को, अ, शून्य बताती है। इसलिए संत पौलुस के पत्र, संत पौलुस कुरिन्थियों के दूसरे पत्र अध्याय 12 वचन संख्या 9 और 10 में कहते हैं, ईश्वर की कृपा मेरे लिए पर्याप्त है, क्योंकि मेरी खुशी उसी में है जहां मेरी दुर्बलता है, क्योंकि दुर्बलता में ही गौरव होती है। वचन सुनिएगा, कुरिन्थियों के पत्र अध्याय 12 वचन संख्या 9 और 10 में बोलते हैं, कहते हैं कि प्रभु ने कहा, मेरी कृपा तुम्हारे लिए पर्याप्त है, क्योंकि तुम्हारी दुर्बलता में मेरा सामर्थ्य पूर्ण रूप से प्रकट होता है। इसलिए मैं बड़ी खुशी से अपनी दुर्बलता पर गौरव करूंगा, जिससे मसीह का सामर्थ्य मुझ पर छाया रहे।
मैं मसीह के कारण अपनी दुर्बलताओं पर, अपमानों, कष्टों, अत्याचारों और संकटों पर गर्व करता हूं, क्योंकि मैं जब दुर्बल हूं तभी मैं बलवान हूं। प्रिय युवा साथियों, प्रभु की दृष्टि में और संसार की दृष्टि में मनुष्य कौन होता है, पवित्र बाइबल बहुत ही स्पष्ट रूप से बताता है। प्रभु यीशु कहते हैं, जो अपने को प्रधान होना चाहता है वह अपने को दास बना ले, क्योंकि वे कहते, प्रभु यीशु कहते हैं, मैं अपनी सेवा कराने नहीं बल्कि सेवा करने और बहुतों का उद्धार करने के लिए इस धरती पर आया हूं। प्रिय युवा साथियों, प्रभु यीशु इस संसार की गलतियों को, इस संसार की शिक्षा को वे अपने जीवन के द्वारा, अपने कार्यों के द्वारा उन्होंने साबित किया। इसलिए वे कहते हैं, मेरा राज्य इस संसार का नहीं है, भले ही मैं राजा हूं। और यीशु सचमुच में राजा है, आध्यात्मिक दृष्टि से यीशु राजा है। और वे कहते हैं, मैं इस संसार का, इस संसार का नहीं, भले ही मैं राजा हूं लेकिन इस संसार का नहीं हूं, मैं तुम्हारे दिल पर राज्य करना चाहता हूं। तो आइए प्रिय युवा साथियों, इस बदलती हुए परिवेश में हम प्रभु का राज्य स्थापित करने में प्रभु के वचनों को अपने हृदय में, मन में, जीवन में सिर्फ बोले नहीं बल्कि उसको जिए। जब हम जीते हैं तब हम वैल्यू सिस्टम जो यीशु मसीह का है उसको हम मैं जीता हूं, और जब मैं जीता हूं तो बहुत सा फल उत्पन्न करता हूं। तो आइए आज हम प्रार्थना करें कि प्रभु हमें पवित्र आत्मा दे, जिससे कि प्रभु यीशु की जो शिक्षा है वह हमें संसार की दृष्टि में उसकी शिक्षा क्या है और ईश्वर की दृष्टि में उसकी शिक्षा क्या है, वह हमें पवित्र आत्मा हमें अवगत कराए। आमीन।
आइए हम प्रार्थना करें। अपना सिर झुकाइए। दयालु प्रभु यीशु, मैं तुझे धन्यवाद देता हूँ इन पवित्र क्षणों के लिए, मेरे इन छोटे भाई बहनों के लिए, इन बेटे बेटियों के लिए। मैं तुझसे प्रार्थना करता हूँ तू इस संसार में हमारे साथ जुड़ने के लिए आया था। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय पंद्रह वाक्य पांच में तूने स्वयं कहा है, मैं दाखलता हूं और तुम डालियां हो। जो मुझ में रहता है और मैं जिसमें रहता हूं वही बहुत फलता है। मैं इस समय प्रार्थना करता हूं इन सारे छोटे भाई बहनों के लिए, प्रभु इन पर दया करना, इनके प्रतिदिन के जीवन में तेरे साथ जुड़ने के लिए, तेरे लिए समय निकालने के लिए, तुझसे बातें करने के लिए, तेरी वाणी को सुनने के लिए समय देना। विशेष करके मैं प्रार्थना करता हूं जीवन की कठिनाइयों में तेरे इशारे को देखने के लिए, तेरी वाणी को सुनने के लिए नहीं कृपा देना। सिर झुकाइए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा आप सबको आशीर्वाद प्रदान करें। आमीन। जय येसु।
तुझ में मिली है हमको शिफा, तुझ में मिला है अनंत जीवन। ओ तुझ में मिली है हमको शिफा, तुझ में मिला है अनंत जीवन। यीशु तेरा नाम कितना सुंदर, यीशु तेरा नाम है कितना पावन, यीशु तेरा नाम है कितना सुंदर, यीशु तेरा नाम है कितना पावन, यीशु तेरा नाम है कितना पावन। तुझ में मिली है हमको क्षमा, तुझ में मिला है नया जीवन। ओ तुझ में मिली है हमको क्षमा, तुझ में मिला है नया जीवन। ओ यीशु तेरा नाम है कितना सुंदर, यीशु तेरा नाम है कितना पावन, यीशु तेरा नाम है कितना सुंदर, यीशु तेरा नाम है कितना पावन, है कितना सुंदर, है कितना पावन, है कितना सुंदर।